अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? आज मैं आपके साथ सफ़ेद कपड़ों की पिलाहट दूर करने की एक बहुत ही सस्ती सी और इजी सी टिप शेयर करने जा रही हूँ। हम कोई भी बाज़ार की महंगी प्रोडक्ट यूज़ नहीं करेंगे, जस्ट आपके करीबी जनरल स्टोर पर अवेलेबल एक सस्ती सी चीज़ यूज़ करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मेरे पास एक टावल है जो मुसलसल इस्तेमाल की वजह से पीला हो गया है। इसमें यहाँ से आप देख सकते हैं कि जिस जिस जगह से इसको ज़्यादा यूज़ किया गया है, कॉर्नर वगैरह, उनका कलर चेंज हो चुका है। ये पिलाहट यकीनन आप देख सकते हैं और वॉश के बाद भी ये ऐसा ही रहता है। ये इसकी पिलाहट दूर नहीं हो रही थी, तो आज इसको हम एक ट्रिक यूज़ करते हुए क्लीन करेंगे। मैंने यहाँ पे एक बोल में पानी लिया है, गर्म पानी लिया है मैंने, और इसके अंदर हम डालेंगे टार्टिक एसिड यानी टाटरी। ये हर जनरल स्टोर पर अवेलेबल होती है और बहुत ही सस्ती मिल जाती है। ये देखिए, ये एक चम्मच भर के हम एक टावल के लिए यूज़ कर रहे हैं। अगर आप बेडशीट पे ये ट्रिक अप्लाई करें तो थ्री टेबल स्पून ऐड कर लें और शर्ट के लिए वन टेबल स्पून ही ऐड करें। इसको हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ये पाउडर फॉर्म में भी मिलती है, लेकिन ये दानेदार थी इसलिए इसको थोड़ा सा स्टर कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गई है, तो अब हम इस टावल को इसमें डिप कर देंगे। ये देखिए, अच्छी तरह से इसको खोल के इस तरह से इसके अंदर डिप कर देना है कि पूरा टावल अच्छी से डिप हो जाए। अब हमने इसको फाइव आवर्स के लिए छोड़ देना है। कम अज़ कम पाँच घंटे के लिए इसी तरह से हम इसको छोड़ देंगे। इसको हिलाने की या उल्टा आ, करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट इसी तरह से आप छोड़ दें पाँच घंटे के लिए। ये देखिए, मैंने भी इसी तरह से रखा हुआ है और पाँच घंटे के बाद ये देख सकते हैं इसमें कितनी ब्राइटनेस आ गई है। इसकी शाइन से ही पता चल रहा है कि जो हमने एजेंट यूज़ किया था उसने कोई काम किया है। ब्राइटनेस देखें, स्पार्कल क्लीनिंग है बिल्कुल। और अब इसके बाद हम इसमें वन टेबलस्पून डिटर्जेंट ऐड कर देंगे। कोई सा भी डिटर्जेंट जो आप घर में यूज़ करते हो वो आप इसके ऊपर अप्लाई करें और आप इसी तरह से इसे अपनी automatic washing machine में भी डाल सकते हैं, धुल जाएगा और स्पिन भी हो जाएगा, और चाहे तो हैंड वॉश भी कर सकते हैं। इसी तरह टैप के नीचे करके आप इसको रिंस भी कर सकते हैं। मैंने भी इसी तरह से इसे वॉश कर लिया है। मैंने automatic washing machine में इसे डाल दिया था और अब ये धुल कर देखिए कितना क्लीन हुआ है। ये सारी लेयर्स मैं इसकी दिखा रही हूँ आपको, फोल्ड करके मैंने रखा हुआ है। देखिए माशाल्लाह से कितना क्लीन हुआ है। उम्मीद है आज की ये इजी सी टिप एंड ट्रिक आपको बहुत अच्छी लगी होगी और आप इसे ज़रूर अप्लाई करेंगे और बहुत ही अच्छा सा रिज़ल्ट भी लेंगे। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।